हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, DLC 2.0 की अपार सफलता, 1 नवंबर से 30 नवंबर के बीच 1.15 करोड़ जीवन प्रमाण पत्र जो हैं जमा किए गए हैं सरकार के द्वारा। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। एक महीने के अंदर देखिए 100 शहरों का चयन किया गया था और वहां पर डीएलसी कैंपेन चलाया गया था, जिसके तहत बहुत ज़्यादा पेंशनर्स ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और जो भी अपने नज़दीकी डीएलसी सेंटर में गए और वहां पर जाकर उन्होंने देखिए अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा किया। यह अपने आप में एक बहुत अच्छा कदम है ताकि लोगों को जागरूक किया जा सके कि देखिए आप घर बैठे अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा कर सकते हैं। देखिए इसमें बहुत सारी स्टार्टिंग में असुविधाएं देखने को मिली, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि देखिए जब किसी भी चीज़ की शुरुआत होती है तो आपको जीरो से करना होता है, लेकिन जैसे धीरे-धीरे हम आगे चलेंगे तो ये जो परेशानियां हैं, अड़चने हैं, ये आपको हटती हुई दिखाई देंगी। कुछ पेंशनर्स ऐसे हैं जिनका अभी-अभी माइग्रेशन हुआ है और उनके पास मैसेज आ रहा है कि देखिए आपको अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा करना है, नहीं तो आपकी पेंशन रोक दी जाएगी। वो बोल रहे हैं देखिए हमने अपना डीएलसी एमएलसी ऑलरेडी सबमिट कर दिया है, तो अब हम क्या करें, क्या हमारी दिसंबर की दिसंबर की जो पेंशन है वो अब नहीं आएगी? इन सारे सवालों के जवाब अपने इस वीडियो में मैं देने वाला हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए आज की ही पीआईबी की रिपोर्ट है, Union Minister Doctor Jitendra Singh compliments Department of Pension and Pensions Welfare, pension disbursing banks, pension welfare associations on successful conclusion of national wide digital life certificate campaign 2.0। जैसा मैंने आपको बताया कि देखिए ये जो कैंपेन था 100 शहरों में 597 लोकेशंस में 1 नवंबर से लेकर 30 नवंबर तक जो है चलाया गया था। 1.15 करोड़ डीएलसी जो है इसमें जनरेट किए गए। अगर बात करें इंक्लूडिंग 38.47 लाख डीएलसी जो है सेंट्रल गवर्नमेंट पेंशनर्स के और 16.15 लाख जो है स्टेट गवर्नमेंट पेंशनर्स के और 50 लाख से ज़्यादा देखिए ईपीएफओ पेंशनर्स के जो डीएलसी हैं वो यहाँ पर सबमिट किए गए हैं। तो अपने आप में एक बहुत बड़ा आंकड़ा है ये। और देखिए आगे चल के अगर हम बात करें defence के बारे में भी, देखिए यहाँ पर बताया गया है कि कितने defence के जो थे ऐसे पेंशनर्स यहाँ पर। DLC submission is an ongoing activity as more than 35 lakh defence pensioners can submit life certificate in the month of their retirement. देखिए जो अपने रिटायरमेंट का मंथ है या जो sparsh में शो कर रहा है उसके आधार पर देखिए 35 लाख पेंशनर्स, defence पेंशनर्स जो हैं वो अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा करेंगे। बाई मार्च 2024 It is expected that total DSC submission would cross 50 lakh marks, कि मार्च 2024 तक ये आंकड़ा जो है 50 लाख पहुँच जाएगा। और देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो है तस्वीरें दिखाई गई हैं। और जैसे मैं आपके साथ रेगुलरली शेयर करता रहा हूँ कि देखिए ये जो है बहुत अच्छा चला और बहुत अच्छे से यहाँ पर जो सारी चीज़ें चलाई गई हैं, जिस जिसने भी इसमें भाग लिया है वो देखिए बता रहा है इसके एक्सपीरियंसेस कि देखिए वहाँ पर काफ़ी अच्छे से और बहुत आसानी से जो है हमने अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा किया। अब लेते हैं आपके कुछ सवाल। देखिए 30 तारीख में कल ही ये मैसेज आया कि देखिए आपका sparsh में माइग्रेशन हो गया है, you have been migrated to Sparsh, future जो पेंशन आपका पीपीओ नंबर है, legacy PPO number will now be made by Sparsh. अब आपका पीपीओ नंबर जो है sparsh बनाएगा, फिर आपका sparsh पीपीओ हो जाएगा। You can avail services of Sparsh shortly, आप बहुत ही जल्द sparsh की जो सर्विसेज हैं उनका फायदा उठा पाएंगे। Login credentials with new Sparsh PPO number will be shared shortly, team Sparsh. तो देखिए यहाँ पर इनको बताया गया कि देखिए आपका माइग्रेशन कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर इनको पीपीओ नंबर भी देखिए लिख के आया माइग्रेशन, और जो पीपीओ नंबर था वो आगे था। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, आगे इसमें लिखा हुआ है your identification is due on 30 November 2023, please complete same to avoid stoppage of pension. तो देखिए इन्होंने पूछा सर एल एम एल सी जो है दोबारा देना है क्या, आज पेंशन भी नहीं आया है, यानी उनके पास जो है सुबह सुबह पेंशन नहीं आया। तो मैंने इनको बताया कि जब माइग्रेशन होता है तो कभी-कभी कुछ देरी हो जाती है, आप 4-5 दिन वेट कर लीजिए। लेकिन देखिए कल ही उनका फिर बाद में जो है लेट में पेंशन आ गया और उनको जितना पेंशन मिलता था उससे बढ़ा हुआ पेंशन यानी 46% डीआर के साथ जो है रिसीव हुआ है। तो ये तो बात रही जिनका माइग्रेशन हुआ है उनको क्या करना है। देखिए आपको वेट करना है, आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड मिलेगा, आप मैक्सिमम 15 दिन का इंतजार करें, आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा। फिर आप sparsh पर अपनी सर्विसेज जो है देख सकते हैं। पीडीवी और कंसेंट फॉर्म के बाद में आपको पता चल जाएगा उसमें आपकी जीवन प्रमाण पत्र की डेट जो है क्या दिखा रहा है। देखिए अगर आपने बैंक में ऑलरेडी सबमिट कर दिया है तो ये बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो देखिए सेम टू सेम डाटा जो है sparsh में भी कॉपी हो। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो वहां पर आपको दिखाएगा कि आपकी लास्ट डेट ड्यू डेट क्या है, और अगर ऐसा होता है तो आप उस टाइम पे अपना सबमिट कर सकते हैं। देखिए बहुत से पेंशनर्स मुझे ऐसे मिले आज जिन्होंने बताया कि देखिए हमारा अभी 2 दिन के अंदर जो पिछले 20 दिन से पेंडिंग चल रहा था स्टेटस वो sparsh में शो हो रहा है कि देखिए 30 नवंबर 2024 आपका जो sparsh है उसमें शो होने लगा है आइडेंटिफिकेशन ड्यू डेट। और ये अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों देखिए sparsh की पूरी टीम काफ़ी दिन से बिजी चल रही थी और इसी वजह से अब आपके जो है 1 वीक के अंदर हो सकता है जिस जिसके भी पेंडिंग होंगे वो मोस्टली सारे के सारे क्लियर कर दिए जाएंगे। अब बात करते हैं कि क्या दिसंबर की पेंशन नहीं आएगी। देखिए, यहाँ पर साफ-साफ pcda की तरफ से गाइडलाइन जारी कर दी गई थी और बैंकों को भी, सीपीपीसी सबको बताया गया था कि देखिए 31/12/2023 तक आपको जो है ये सारी चीज़ें कंप्लीट करनी है। अगर बैंक में कोई भी जाता है तो आपको सबका डाटा आइडेंटिफिकेशन जो है इस फॉर्मेट में और 31/12/2023 तक देना है। तो देखिए यहाँ तक आपको डरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आपकी दिसंबर की पेंशन जो है नहीं रुकने वाली है। ये यहाँ पर जो है pcda ने पहले ही बता दिया था। बस इंपॉर्टेंट आपको यह है कि आप अपना रेगुलरली चेक करते रहें और जैसे ही आपका ड्यू डेट जो है 2024 हो जाए, आप निश्चिंत होके इत्मीनान से अपना बैठ सकते हैं। इतने आपको हो सकता है कि 2-4 दिन थोड़ी परेशानी हो, देखना पड़े, बट देखिए जैसे मैंने आपको बताया कि ये इनिशियल फेज है और इनिशियली फेज में कोई भी हो हमेशा परेशानी होती है, लेकिन उसके बाद में उसका जो एंजॉयमेंट है, जो स्मूथनेस है, वो भी आपके लिए ही है। तो ये थी आज की बड़ी जानकारी। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।